आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ बेहतरीन आदतों की जिन्हें आप अपने जीवन में शामिल कर सकते हैं और पूरे कोर्स के दौरान एक आदत पर ध्यान केंद्रित कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम अलग-अलग आदतों पर चर्चा करें, मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाता हूं। टॉम एक साधारण व्यक्ति था। वह अपने बीस के आखिरी पड़ाव पर था। उसकी एक अच्छी नौकरी थी। न तो वह बहुत फिट था और न ही बहुत मोटा। टॉम की जिंदगी ठीक चल रही थी, लेकिन उसे एक बुरी आदत थी, सिगरेट पीने की। वह दिन में चार से पांच सिगरेट पीता था, जो ज्यादा नहीं था, लेकिन वह जानता था कि यह आदत गलत है। फिर टॉम की मुलाकात एक लड़की से हुई जिसका नाम जेनिस था। दोनों में काफी अच्छी बनती थी, लेकिन जेनिस को सिगरेट से सख्त नफरत थी और उसने टॉम से सिगरेट छोड़ने को कहा। टॉम को जेनिस से प्यार था और वह जानता था कि जेनिस सही कह रही है, इसलिए उसने सिगरेट छोड़ने का फैसला किया। छोड़ने की प्रक्रिया मुश्किल थी, लेकिन एक साल बाद टॉम ने आखिरकार सिगरेट छोड़ दी। इसके बाद टॉम ने जिम जाना शुरू किया, कुछ वजन कम किया, मांसपेशियां बढ़ाईं और धीरे-धीरे किताबें पढ़ने की आदत भी डाल ली। उसकी जिंदगी में कई अच्छे बदलाव आए। उसे पांच साल बाद पहली बार प्रमोशन भी मिला। इस कहानी का मकसद यह है कि जब आप एक बुरी आदत छोड़ते हैं या एक नई आदत अपनाते हैं, तो अक्सर इसके साथ कई और अच्छी आदतें भी जुड़ जाती हैं। इस प्रकार की आदत को कीस्टोन हैबिट कहा जाता है, एक ऐसी आदत जो अन्य अच्छी आदतों को अपनाने का रास्ता खोलती है। आज हम तीन सबसे प्रभावशाली कीस्टोन आदतों के बारे में बात करेंगे जो आपकी जिंदगी को बदल सकती है। एक, पढ़ने की आदत। सबसे पहली आदत है पढ़ाई। पढ़ना एक बेहद शक्तिशाली कीस्टोन आदत है क्योंकि यह आपको जीवन के हर पहलू में सुधार करने में मदद कर सकता है। जब आप किसी खास विषय पर किताब पढ़ते हैं तो आप उस विषय में बेहतर हो जाते हैं। जैसे अगर आप शरीर की भाषा पर किताब पढ़ते हैं तो आप न सिर्फ खुद की बॉडी लैंग्वेज पर ध्यान देंगे बल्कि दूसरों की भी बेहतर समझ पाएंगे। यही वजह है कि पढ़ने की आदत अपनाने से कई अन्य अच्छी आदतें अपने आप विकसित हो जाती हैं। दो, मेडिटेशन। ध्यान एक और बहुत ही शक्तिशाली कीस्टोन आदत है। ध्यान आपके मस्तिष्क के उस हिस्से को प्रशिक्षित करता है जो इच्छा शक्ति और आत्मनियंत्रण के लिए जिम्मेदार होता है। ध्यान आपकी ध्यान केंद्रित करने की क्षमता को भी बढ़ाता है, जिससे आप अपने जीवन में और अधिक अनुशासित हो जाते हैं। मेडिटेशन करने से न सिर्फ आपकी भावनाओं पर नियंत्रण बढ़ता है, बल्कि आपकी मानसिक शांति भी बढ़ती है, जिससे जीवन के छोटे-छोटे सुख भी बड़े लगने लगते हैं।
थ्री, फिटनेस और आहार। तीसरी और आखिरी कीस्टोन आदत है फिटनेस। फिटनेस का आहार से गहरा संबंध होता है। जब आप अपनी फिटनेस पर ध्यान देना शुरू करते हैं तो आप अपने आहार में भी बदलाव करना शुरू कर देते हैं। फिटनेस और आहार की आदत अपनाने से न केवल शारीरिक रूप से बल्कि मानसिक रूप से भी बेहतर महसूस होता है। ये आदतें आपके पूरे दिन की ऊर्जा स्तर को बढ़ाती हैं, जिससे अन्य अच्छी आदतें अपनाना और भी आसान हो जाता है। तो दोस्तों, इन तीन आदतों, पढ़ाई, मेडिटेशन और फिटनेस में से किसी एक को चुनें और उसे अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। ध्यान रहे, एक बार में सिर्फ एक ही आदत पर काम करें। जब यह आदत आपकी दिनचर्या का हिस्सा बन जाए तो आप अन्य आदतों पर ध्यान दे सकते हैं। आने वाले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इन आदतों को कैसे अपने जीवन में लाएं और किस तरह से इन्हें बिना मेहनत के खुद ब खुद करने की आदत बनाएं।